नमस्कार आप देख रहें बिहार नियूज और मैं हूँ आपके साथ शिवानी गया नवादा की सीमा पर बसे दो गाओं के बीच नदी से बालू उठाप को लेकर वर्चस की चल रही लराई में शुक्रवार की देर रात ना केवल जम कर गोलिया चली बलकी एक पक्ष के लोगों ने एक जेसीवी और एक पोकलैन को फूग दिया बताया जाता है कि बालू के अवैद धंदे बाजो द्वारा की गई करीब डेर सोर रांड फाइरिंग से पूरा इलाका थर्रा उठा सूत्रों का कहना है कि दोनों पक्षों के बीच बीते दस दिनों से गोली बारी की घटनाए कम और जादा हो रही थी खास बात यह है कि मौके पर पहुंची पुलिस को सही से ये भी नहीं जानकारी है कि आखिर घटना इस्तल किस थाने चेतर की सीमा के अधीन है चर्चित स्वर्ण विरसाई पंकज हत्याकांड का खुला साब पुलिस ने कर लिया है हत्या के मुख्य तीन आरोपी को एक पिस्टल, एक देशी कट्टा और कार्तूस के साथ गिरफतार करने में पुलिस को काम्याबी मिली है गुप सूचना के आधार पर आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया पंकज की हत्या के बाद वैशाली स्पी मनीश नवहत्याकांड की जाच के लिए एक टीम गठित किया था केंद्री मंत्री पशुपती नात पारस, पूर्व सांसत पपु यादव और सांसत चिराग पासवन सहीत तमाम नेता मृतक के घर जा चुके थे पंकज कुमार उनकी हत्या हुई थी, तो उसका सफल उद्वेदन हो गया है, इसमें तीन लोग सामिल थे, सनोज सानी, बिर्जु सानी, ये दोनों चक नासीर, पातेपुर के हैं, और तीसरा आदमी इसमें रोहित कुमार है, जो इसका है, भैरोपुर, बिदु बिदुर के ये तीन लोग सामिल थे, हतिया करने के पस्चार जो है, इसमें दो रोग दिल्ली भाग गया थे, सनोज सानी और बिर्जु सानी, हम लोगों ने टीम गठित करके इसको दिल्ली से मंगवाया अब बात फुलवारिश शरीफ के बियोर थाना के महावीर कॉलनी का है, जहां सर्वजीत गुपता नाम के व्यक्ति से अपराधियों ने गले से सोने की चेन खीच कर फरार हो गयें, जब व्यक्ति इसकी सूचना देने के लिए थाने में गया, तो उसे यह कहकर लटा दिया अब बुलेट गारी है, तो मोर नहीं पाया, जब मोर थे दो और आगे निकल जाता है, पैदल लिए चिलाते हो भागे लें, पुई पब्लिक रॉप नहीं पाया, जेके लोगदा है कितने क्संग क्यमे था? पटना में हुए नर्सिंग छात्राओं पर पुलिसिया वरवर्ता और लाठी चार्ज के विरोध में, CPI और AISF ने बिहार के स्वास्त मंतरी का पुतला दहन किया, और इस वरवर्ता पूर्द करवाई के खिलाफ कमांडेंड विश्वजीत के नितरित में फ्रती रोध मार्च निकाला गया, आपको बता दे कि PMCA छात्रवास में रह रहें, GNM नर्सिंग छात्राओं को छात्रवास खाली करने का आदेश स्वास विभाग के द्वाराद जारी किया गया था, जिसके कारण छात्राओं ने लगतार इस फैसले के खिलाफ आंदोलन कर धर्ना प्रदर्शन कर रही है, खबर रोहतास जिला के डेहरी से है, जहां राश्री राजमार्क पर दाहाउर में एक ट्रक और कार में टक्कर हो गई, बताया जाता है कि आटिका कार में सवार तीन लोगों की घटना स्तल पर ही मौत हो गई, मृतकों की पहचान नहीं हो सकी है, पुलिस ने तीनों शवों को पोस्ट माटम के लिए सासा राम के सदर स्पताल भेज दिया है, पुलिस तीनों मृतकों की पहचान की कोशिश कर रही है, पुलिस तमाम बंदूओं पर जाच कर रही है, कौन थाना सर देहरी मफाशा अपका नम अरुन पाश्वा जिल्ला अधिकारी आनन्च शर्मा ने कौशकी दुग्ध उत्पादक कम्पनी और जिविका द्वारस संचालित हटिया गाची स्तित केंदर का फीता काट कर उधगाटन किया उद्घाटन के उपरान जिला अधिकारी आनन्द शर्मा ने कहा कि मीरा स्वास्त के लिए काफी लाब दायक है सहरसा जिले में अभी तक 124 नीरा केंदर का शुरुवात किया जा चुका है वहीं उन्होंने कहा कि अब तक 28,624 लीटर नीरा का उत्पाद किया जा चुका है हम लोगों का लक्ष है कि 2,50,000 नीरा उत्पाद किया जाए इस अफसर पर मुख्य कारिकारी आधिकारी संदीप यादव, दूद उत्पाद आधिकारी नीरज रगवणशी, P.E.S. हेड ओम प्रकाष एवं भारती क्वालिटी मैनेजर मनोज कुमार सहित जीविका दीदी और अन्य पदाधिकारी मौजूद रहे हमारे सभी लोगों के लिए जो हम अन्य चीर बजार में पीते हैं तो यह लगातार हम लोग का प्रियास है और आज एक सो चौविस स्टोर्स टोटल ओपन हो चुकी है और मेरा सभी सहरसावासियों से अन्रोध है और सभी लोगों से यह रिक्वेस्ट है कि आप लोगों जादा से जादा इसको यूटलाइस करिए एक हेल्धी ड्रिंक है आप इसके लिए और आगे से आगे आईए हम लोग 88,960 लीटर अवी तक नीरा प्रिड्यूस कर चुके वो सर्टिफिकेट भी दिए हैं जो दिन रात मेहनत कर रहा है इसमें अन्य भी जो भी समुदाई के लोग इसको लाइबलिवूट के रूप में जोड़ना चाते हैं हमारा पुरा प्रियास है कि हम उनके साथ है बेगु सराय में बीती रात एक दर्दनाग सरक हाथसे में अग्यात वहन की चपेट में आने से एक यूवग की मौत हो गई घटना फुलवरिया थाना च्छेतर के बगहारा डिग एनेच 28 के समीब की है मिनितक की पहचान तेगरा थाना च्छेतर के गौरा निवासी बलराम कुमार के रूप में की गई है फुलवरिया थाने की गश्ती दल से जब बलराम कुमार को सरक किनारे पड़े देखा तब उसे उठा कर स्थानिये पी एच सी ले आए जहां डॉक्टरों ने बलराम कुमार को मृत गोशित कर दिया फिलहाल पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए बेज दिया है और आगे की करवाई में जुट गई है और फिलहाल इस वक के बुलिटन में इतना ही बने रहें बिहार्ड न्यूस के साथ